नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने इंस्टाग्राम पर लॉगिन करने का ट्राई करते हैं बट यहां पर आप जो है लॉगिन नहीं कर पाते हैं, आपको कुछ इस तरह से एरर देखने को मिलता है, जैसे कि मुझे यहां पर आ रहा है error an unknown network error has occurred. यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको एरर देखने को मिलता होगा। तो आपको क्या करना है आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए जान लेते हैं इस एरर को दूर करने के लिए हमें क्या करना होगा और हम इस, हम इजली जो है लॉगिन कर पाएँ अपनी आईडी, ठीक है। तो जान लेते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ से बैक जाना है। बैक जाने के बाद गाइज आपको यहाँ से प्ले स्टोर पर आना है। यहाँ पर हम देख लेते हैं, मैं यहाँ से प्ले स्टोर ओपन कर लिया है। अब आपको यहाँ पर सर्च करना है गाइज इंस्टाग्राम, ठीक है। यहाँ पर इंस्टाग्राम सर्च कर लेना है। यहाँ पर मेरा नेट थोड़ा सा स्लो है तो इसको सर्च होने देंगे गाइज। सो गाइज जैसा कि हम यहाँ पर आ चुका है, अब आपको देखना क्या है, यहाँ पर अगर आपको इंस्टाग्राम अपडेट का ऑप्शन है तो आपको अपना इंस्टाग्राम अपडेट कर लेना है। अपडेट की वजह से टेक्निकल इशू होने की वजह से यहाँ पर प्रॉब्लम आ जाती है। फाइनली आपको यहाँ से बैक आ जाना है गाइज। बैक आने के बाद आपको फिर से सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद जो है सीधा यहाँ से इंस्टॉल करके नीचे आइए और ऐप्स पर आ जाइए। और फाइनली जो है आपके मोबाइल में अलग यहाँ पर ऑप्शंस हो सकते हैं अगर आपके पास किसी अदर कंपनी का जो है मोबाइल होगा तो। यहाँ पर मेरा जो है रेडमी का मोबाइल है तो कुछ इस तरह से मुझे यहाँ पर ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं सेटिंग में। तो मुझे यहाँ पर डायरेक्टली मैनेज ऐप्स पर आ जाना है ऐप्स में आने के बाद, और यहाँ पर सर्च कर लेना है इंस्टाग्राम। तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ इंस्टाग्राम। यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है, या फिर आप जो है स्क्रॉल करके भी उसको इंस्टाग्राम को सर्च कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली ऊपर की तरफ जो है यहाँ पर लिख कर भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम आ चुका है। अब आपको करना क्या है कि यहाँ पर इसको ओपन कर लेना है गाइज। ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको दिखेगा फोर स्टॉप। फोर स्टॉप पर आपको ओके कर देना है। फोर स्टॉप करने के बाद आपको यहाँ पर देखना है ऐप परमिशंस। जितनी भी ऐप परमिशंस हैं यहाँ से इनको अलाउ कर देना है गाइज। यहाँ से देख सकते हैं अलाउ कर दिया है मैंने। बैक आ जाना है आपको भी, जितनी भी परमिशंस होंगी इनको अलाउ रखना है। यहाँ से अलाउ करने के बाद जो है बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको जो है यहाँ पर रजिस्ट रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज है, इनको जो है अगर आपको अनटिक होगा तो इनको टिक करके ओके करिए। उसके बाद जो है आपको यहाँ पर देख सकते हैं स्टोरेज है, स्टोरेज पर आइए और यहाँ पर क्लियर डाटा पर क्लिक करिए और क्लियर ऑल डाटा ओके कर दीजिए। क्लियर ऑल डाटा पर ओके कर दीजिए। उसके बाद जो है बैक आ जाइए और यहाँ आपको नीचे भी देखने को मिल जाएगा क्लियर ऑल डाटा का, यहाँ पे भी आप ओके कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
उसके बाद जो है यहाँ से बैक जाइए डायरेक्टली। बैक जाने के बाद गाइज फिर से जो है आपको सेटिंग में रहना है और सेटिंग में रहने के बाद आपको जो है यहाँ पर दिखेगा एडिशनल सेटिंग में आ जाना है। यहाँ पर आपको दिखेगा date and time, date and time पर आइए और यहाँ पर आप देख पाएंगे ऑटोमेटिक डेट एंड टाइम, यहाँ पर जो है आपकी ऑफ होगी तो इसको ऑन कर दीजिए। और यहाँ पर ऑटोमेटिक टाइम जोन है ये भी आपकी ऑफ होगी, इसको भी ऑन कर दीजिए। ये सब ऑन करने के बाद जो है बैक आ जाइएगा। इस बैक आने के बाद आपका जो है एयरप्लेन मोड पर आ जाइए। यहाँ पर देख सकते हैं आपका एयरप्लेन मोड जो है एक बार ऑन कर दीजिए। जैसे ही आप एयरप्लेन मोड ऑन करेंगे तो आपके जो है यहाँ पर नेटवर्क चले जाएंगे और फिर से ऐसे ही इसको जो है ऑफ करोगे तो यहाँ पर जो है फिर से रिफ़्रेश होकर आपके नेटवर्क आ जाएंगे। तो मेनली गाइज ये प्रॉब्लम जो आती है नेटवर्क की वजह से भी आती है गाइज। तो यहाँ पर जो अपना फ़ोन ऑफ कर सकते हैं या फिर आप अपना एयरप्लेन मोड जो है लगाकर ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ भी आप करिए, फ़ोन को ऑन ऑफ करिए तो भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाने वाली है गाइज। तो फाइनली ये सब काम आपको कर लेना है और अब आप जो है इंस्टाग्राम चलाकर देख लेना है, आपकी प्रॉब्लम hundred and one percent solve हो जाएगी। अगर गाइस आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके लिए और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। बस आज की वीडियो में यही बताना था कैसे आप जो है इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.